I hope आप सब खेरियस होगे तो यह वीडियो आप सब के लिए बहुत जादे important होने वाली क्योंकि आज की इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं एक future trading strategy के बारे में इस future trading strategy को अगर आप use करते हैं तो आपको future trade के लिए active नहीं रहना पड़ेगा आप अगर कोई future trade को open किया है तो यहाँ पर बाइनास खुझ से ही उसके targets and stop loss को set up कर देगा और इसके साथ तो खुझ से ही आपके stop loss and targets को move करता जाएगा जैसे जैसे price उपर जाएगी और वहाँ से अगर price drop होती है तो वह खुझ से ही आपकी positions एक minimum loss पर यहाँ पर close कर देगा तो इसके लिए हमने पहले भी videos बनाई थी trailing stop loss पर trailing stop loss क्या वतर किस तरह से आपने इसको use करना था तो आज आपको मैं इसके पर जो सही से steps होते है वो सब आपको इस वीडियो में मत पताऊँगा आपने इस वीडियो को A to Z देखना है आप हमारे telegram group को join कर सकते हैं वहाँ पर आपको 100% accuracy के साथ free में signal provide किया जाएंगे लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा जल्दी से आप हमारे channel को join कर सकते हैं वीडियो को start करते है जैसे आप future वाले valid में आएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यह interface हमारे सामने open हो गया ठीक है यहाँ पर मैं आपको सिخाने के लिए यह कर रहो हूँ— आप इसको अपणी मर्जी से ही set up कर सकते है burada अप उपनी मर्जी से ही अपने trail click stop को लगा सकते हैं यहाँ पर इसको एक exemple की तोरफ पर समझाने जा रहा हूँ कि यह किस तरह से work करता है किस तरह से setup करना है इसका मतलब यह नहीं होगा किस तरह यहां पर मैं करूँगा कितने percent मैं रोखूंगा आपने भी उतना रखना है आप उसे कम यह ज्यादा कर सकते हैं ठीक है let's suppose यहां पर मैं open करता हूँ तो यहां पर मैं क्या करूँगा यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर अभी हमारी यह position open हो चुकिए है जिसमें हमारी यहां पर जो liquidations price आ रही है वो 0 है और यहां पर जो हमारा margin यूज हुआ है वो almost $1 है उसके साथ साथ हमारी entry price यहां पर 0.42 है और यहां पर जो हमारा यहां पर XRP का size है वो 15 XRP है यहां पर हमने किस तरह से trailing stop loss को set up करने है trailing stop loss को set up करने के लिए आपको क्या करना होगा आपको simply यहां पर market लिखा हुआ है इसी market वाले option पर आना है जैसे आप इस market वाले option पर आएंगे तो simply यहां पर आपको कुछ यह option नजर आने लग जाएंगे यहाँ पर इन option में से आपने किस पर use करना है second last option यहाँ पर आपको trailing stop का नजर आ रहोगा आपने simply इसी पर option पर click कर देना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे आप आपके सामने यह वाले options नजर आने लग गया है अब आपने इनको use किस तरह से करना है यहाँ पर अगर आपने यहाँ पर positions long की open कर रखी है तो यहाँ पर आप simply जाएगे यहाँ पर close वाले option पर यहाँ पर आप जैसे ट्रेलिंग पर click करेंगे तो आपके सामने यह वाले दो option नजर आने लग जाएगे open and close ठीक है यहाँ पर open के लिए आप हम use तब ही करेंगे जब हमने कोई open का order लगाना हो कि यहाँ पर price जाएगी तो हमारा order open यहाँ पर हमने already open कर रखी है positions long कर रखी है तो आज यहाँ पर आप हम इसको close करने लगे हैं तो हम यहाँ पर close long को ही यहाँ पर इस्तमाल करेंगे ठीक है जैसे आपने यहाँ पर close के option पर click किया है तो आपके सामने यह वाला page open हो गया ठीक है यहाँ पर आप देख सकते एक्टिवेशन प्राइस अक्टिवेशन प्राइस कि आप किस प्राइस पर इस trailing stop loss को activate करना चाहरे है तो मैं यहाँ पर इसको ऐसी रहने दूँगा ठीक है यहाँ पर अगर आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते है तो वो भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर आपको इस price पर active हो जाए अपना stop loss रखना चाहते है 0.5 से ही रहेगा, तो यहाँ पर मैं 0.5 कर देता हूँ, और यहाँ पर activation price चाहरे है, उसको ऐसे ही छोड़ देता हूँ, तो नीचे आगे है यहाँ पर mark, sorry, यहाँ पर लिखा हूँ है amount XRP, कि आप कितनी XRP के amount पर इस trailing stop loss को apply करना चाहरे है, तो मैं कहता हूँ, यहाँ पर 100% ही XRP पर इसको apply करना चाहरा हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं इसको select करना हूँ, तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह चीज़ें आपने fill up कर लिए, ठीक है, यहाँ पर आपने callback setup कर लिए, कितने पर आप यहाँ पर loss कर रहाएंगे, ठीक है, उसके साथ आपने यहाँ पर activation price और यहाँ पर XRP, तो यहाँ पर अब हमने क्या करना है, अब आपने जैसे यह तीनों चीज़ें आप select कर लेंगे, उसके close long पर click कर देना, जैसे यहाँ पर close long पर click करता हूँ, तो हमारे सामने यह वाला page open हो जाएगा, जिसमें वो हमें बताएंगे कि आपने क्या क्या select कर रहा है, ठीक है, callback rate जो है, वो यहाँ पर 0.5% है, और XRP के amount जो है, वो हमारे 100% ही यहाँ पर use हो रही है, so simply यहाँ पर मैं close long पर click कर दूँगा, जैसे यहाँ पर मैं close long पर click करूँगा, तो आप simply देख सकते हैं, यहाँ पर मेरा order यहाँ पर place हो चुका है, ठीक है, इसका फैदा क्या होगा, अब देखें, ट्रेलिंग stop loss का अब हमें फैदा क्या होगा, अभी जो price चर रही है, वो 0.4294 चर रही है, sorry, 0.4294 पर हमने इस positions को long किया है, और अभी जो price चर रही है, वो 0.4307 चर रही है, अब यहाँ पर यह हमारा जो apply हो चुका है, यह जो trailing stop loss, यह हुआ है 0.4301 पर almost ठीक है, तो अब क्या होगा, अगर यहाँ से price गिरती है, 0.5% यहाँ से price गिरती है नीचे, तो हमारी जो positions है, वो close हो जाएगी, ठीक है, close कहाँ पर होगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो मारे trailing stop loss लगा है, वो 0.4304 पर activate हुए है, अगर यहाँ से price 0.5% नीचे गिरती है, तो हमारा यहाँ पर जो stop loss है, वो hit हो जाएगा, अगर यहाँ पर let's suppose price यहाँ पर अभी चल रही है, 0.4316 और यहाँ पर अगर price यहाँ से move हो जाती है, कितना move होती है यहाँ पर, अगर यहां से price move होती है 0.4325 पर चली जाती है तो हमारा जो trailing stop loss होगा वो यहां से move होकर 0.5% उपर आ जाएगा और इसी तरह यहां पर अगर price और उपर जाएगी इसी तरह हमारा जो stop loss है वो उपर उपर move होता जाएगा लेकिन यहां से let's suppose अगर यहां पर हमने open किया है अभी आप trailing sorry आप open order में आएगे तो आप open order में अभी हमारा 0.4304 पर ही हमारा यहां पर trailing stop loss लगा हुआ है लेकिन यहां पर अगर 0.05% price और उपर जाती है तो हमारी जो positions है वो profit में ही close होगी I hope कि आपको यह समझ आया होगा ठीक है लेकिन अगर आपको नहीं आये तो मैं again से इसको explain कर देता हूँ आप सब के लिए यहां पर आप आप देख सकते हैं हमारी positions open हो चुकी है वो automatically ही यहां पर हमारी positions को close कर देगा लेकिन let's suppose यहां से price 0.4304 से अबाव जाती है 0.5% तो वहां पर हमारा जो trailing stop loss है वो वहां से move होकर 0.4303 से move होकर उपर आ जाएगा 0.5% और इसी तरह जैसे जैसे price उपर की जानब move होगी हमारा जो stop loss है वो उपर ही की तरफ move होता जाएगा 0.5% लेकिन एक बात जो लोग बहुत ज्यादा पूछते हैं वो यह सवाल है कि let's suppose हमारा जो order है वो 0.4403 पर हमारी activations price चली गई है ठीक है trailing stop loss हमारा इस पर activate हुआ है तो यहां से अगर 0.5% price अबाव चली जाती है उपर की जानब तो अब हमारा जो यहां पर stop loss है let's suppose यहां पर trailing stop loss वो 44415 पर आ गया है ठीक है तो अब यहां पर price यहां से drop होती है तो क्या हमारा जो stop loss है वो भी नीचे की जानब और drop होगा यह हमारी position 0.445 पर ही close होगी तो इसका answer यह है कि आपकी जो positions होगी वो 0.445 पर ही close होगी और profit में ही close होगी यही तो trailing stop loss का फैदा है कि आपकी positions profit में ही close होगी अगर आपके entry price से आपके जिटना percent आपने अपना trailing stop loss को लगाया होगा उससे price अप चली जाती है तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको इस वीडियो में कोई भी issue है या आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप नेशे comment box में मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपको उसमें आपको answer दे दूँगा उसके साथ साथ आप हमारे telegram group को भी joint कर सकते हैं वहाँ पर आप personally ही मुझसे पूछ सकते हैं जो भी आपको बात समझ नहीं आती है आप अपना issue बता सकते हैं